दोस्तों, आप लोग जानते ही हैं कि आपके बोर्ड एग्ज़ाम में एक्टिव से passive voice आता है, यानी activepassivevoice आपके एग्ज़ाम में आता है। तो यहाँ पर हम कुछ important activeandpassivevoice को देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला देखिए यहाँ पर लिखा है ही सॉ अ बर्ड, यानी उसने एक चिड़िया देखा। तो इसे बनाने का जो रूल है दोस्तों वो ये है कि ज़्यादातर हम क्या करते हैं, देखिए अलग-अलग टेंस में अलग-अलग हम, अ, जो रूल होता है वो बदलता रहता है। तो मैं जो जो यहाँ पर टेंस यूज़ करे गए हैं उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बताता रहूँगा। तो जैसे कि ये जो सेंटेंस है आपका, ये टेंस आपका पास्ट इंडेफिनिट का है। ही सॉ अ बर्ड, यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट लिखा गया ही और सॉ जो है सेकंड फॉर्म है वर्ब की, और फिर उसके बाद अ बर्ड। तो इसको ब-, बनाने के लिए पैसिव में सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जो आपका ऑब्जेक्ट होता है उसे हम सब्जेक्ट की जगह पे लिख देते हैं। फिर उसके बाद हम हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करते हैं। हेल्पिंग वर्ब हमारी क्या है दोस्तों, is M are, was were और विल और सेल, ये सभी क्या है हमारी हेल्पिंग वर्ब। तो इसको फिर लगाते हैं। फिर उसके बाद हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखते हैं। फिर उसके बाद हम लगाते हैं दोस्तों बाय। बाय का यूज़ कभी-कभी नहीं होता है, वो मैं बता दूंगा आपको। अभी मैं इसकी इस पे वीडियो भी बनाऊंगा activeandpassive पे, तो उसमें आपको समझा दूंगा। और फिर उसके बाद आप क्या लगाते हैं, सब्जेक्ट को लिखते हैं ऑब्जेक्ट की जगह पर, यानी जो सब्जेक्ट होगा उसे हम ऑब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे लास्ट में। तो देखिए यहाँ पर <clears throat> ही सॉ अ बर्ड, यानी उसने एक चिड़िया देखी। तो यहाँ पर ब-, जो ऑब्जेक्ट है हमारा अ बर्ड है, तो अ बर्ड को सबसे पहले हम लिख देंगे। यहाँ पर याद रखिएगा जो ए है जैसे पहले में लिखा जाएगा, इसलिए यहाँ पर ए कैपिटल में लिखा जाएगा। तो अब याद रखिएगा दोस्तों, बहुत लोग कई बार हमने देखा है कि बच्चे जो हैं वो ए में लिख देते हैं, ए जो बनाते हैं वो स्मॉल लिख देते हैं ऐसे। तो जो स्टार्टिंग में आपका होता है वो हमेशा फर्स्ट लेटर जो होता है कैपिटल होता है। तो यहाँ पर ए जो है कैपिटल में लिखिएगा, या जो भी चीज़ यहाँ पर आ जाएगा तो वहाँ पर फर्स्ट लेटर आप कैपिटल बनाएंगे। तो अब बर्ड हो गया। फिर उसके बाद आपको पता है ये पास्ट का है, तो आपकी हेल्पिंग वर्ब भी लगेगी दोस्तों पास्ट की ही, जो कि है वॉज या वर। तो यहाँ पर वॉज आप एक जो सिंगुलर होता है आपका सब्जेक्ट तब लगाते हैं और वर का यूज़ तब करते हैं जब आपका सब्जेक्ट प्लूरल होता है। तो यहाँ पर जो स-, एक बर्ड है तो सब्जेक्ट जो है वो हमारा सिंगुलर है दोस्तों, इसलिए हम यहाँ पर वॉज का यूज़ करेंगे। तो अ बर्ड वॉज, फिर उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म जो कि है सी है यहाँ पर वर्ब हमारी, तो यहाँ पर इसकी थर्ड फॉर्म हो जाएगी सीन। फर्स्ट होती है सी, सेकंड होती है सॉ, थर्ड होती है सीन। तो अ बर्ड वॉज सीन, फिर उसके बाद बाय, फिर उसके बाद जो सब्जेक्ट है दोस्तों हमारा सब्जेक्ट है ही, इसको हम ऑब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे। तो ही का जो ऑब्जेक्ट होता है वो होता है हिम। तो a bird was seen by him, इस तरह से ये इसको हम पैसिव में <clears throat> लिखेंगे दोस्तों। नेक्स्ट जो हमारा एग्जाम्पल है <clears throat> यहाँ पर देखिए लिखा है कि आई कैन रीड इंग्लिश, मैं इंग्लिश पढ़ सकता हूँ। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले आप लास्ट में देखिए यहाँ पर ऑब्जेक्ट है ये, इसको सबसे पहले लिखेंगे। फिर उसके बाद हम हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे। हेल्पिंग वर्ब यहाँ पर यूज़ की गई है कैन, तो यहाँ पर कैन यूज़ कर देंगे और सब्जेक्ट के अनुसार करेंगे तो यहाँ पर इंग्लिश के अनुसार कैन लगेगा। अब याद रखिएगा दोस्तों, जहाँ पर कैन का यूज़ करेंगे उसके साथ हम बी का यूज़ भी करेंगे, कैन के बाद बी का यूज़ होगा। तो इंग्लिश कैन बी, फिर उसके बाद आप वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखते हैं। यहाँ पर इंग्लिश, यहाँ पर देखिए दोस्तों रीड लिखा है, लेकिन ये जो रीड है ये आपकी वर्ब की थर्ड फॉर्म है, क्योंकि आपकी जो रीड की फॉर्म्स होती हैं वर्ब में वो होती हैं रीड, रीड, रीड। स्पेलिंग बिल्कुल सेम होती है, रीड जैसी ही होती है, लेकिन इसे पढ़ा जाता है रेड। जो थ-, जो वर्ब की थर्ड फॉर्म है ये इसको रेड पढ़ा जाता है, लेकिन लिखा रीड की तरह जाता है। तो <clears throat> इंग्लिश कैन बी रेड, फिर उसके बाद बाय, और यहाँ पर जो आई है ये सब्जेक्ट है, इसको ऑब्जेक्ट में बदल देंगे तो हो जाएगा मी। तो English can be read by me, यहाँ पर रेड से पढ़ेंगे लेकिन लिखेंगे स्पेलिंग बिल्कुल इसी की तरह। तो इसका पैसिव बन गया English can be read by me. Next जो हमारा <clears throat> पैसिव बदलने वाला है यहाँ पर एक्टिव से पैसिव में, वो ये है। एक्टिव लिखा I help, I helped you yesterday, यानी मैंने तुम्हारी हेल्प की यस्टरडे, मतलब कल की थी। तो यहाँ पर देखिए पैसिव इसका कैसे बनाएंगे। सबसे पहले आप क्या करेंगे, आपका जो ऑब्जेक्ट है उसे लिखेंगे सब्जेक्ट की जगह पे, क्योंकि सब्जेक्ट पहले होता है। तो यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट है यू, इसको सबसे पहले लिख दिया। इसके बाद आप हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे दोस्तों। हेल्पिंग वर्ब आपको पता है कि ये जो सेंटेंस है ये पास्ट का है। देखिए यहाँ पर सेकंड फॉर्म यूज़ हुई है, ये आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, सॉरी पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है दोस्तों ये। <clears throat> तो पास्ट इंडेफिनिट में आपकी वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ होती है, यहाँ पर यूज़ हुई है। तो यहाँ पर देखिए आपने लगा दिया यू, फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे। तो आपको यूज़ करना है पास्ट की ही हेल्पिंग वर्ब, जो कि वॉज या वर होती है। तो यहाँ पर यू के साथ आप याद रखिएगा कि यू के साथ वॉर का, वॉज का यूज़ नहीं करते, हम वर का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा you were, फिर उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म जो कि यहाँ पर है हेल्प वर्ब है हमारे, तो यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है हेल्प्ड, तो यहाँ पर हेल्प्ड लिख दिया। फिर उसके बाद आप लिखेंगे बाय, देन उसके बाद आप लिखेंगे दोस्तों सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट के रूप में। सब्जेक्ट हमारा आई था, यहाँ पर इसे ऑब्जेक्ट में बदलेंगे तो मी हो जाएगा। फिर उसके बाद आप यस्टरडे लिख देंगे, तो you were helped by me yesterday. <clears throat> नेक्स्ट जो दोस्तों हमारा सेंटेंस है वो ये है कि they are playing the chess. वो मतलब क्या खेल रहे हैं, चेस खेल रहे हैं। तो यहाँ पर इसको बनाने के लिए सबसे पहले आप ऑब्जेक्ट लेंगे सब्जेक्ट के तौर पर। तो यहाँ पर द चेस जो है ये आपका यहाँ पर सबसे पहले लिखा जाएगा। फिर उसके बाद आप देखिएगा दोस्तों ये जो सेंटेंस है आपका प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का सेंटेंस है। तो यहाँ पर <clears throat> आप जो वर्ब लगाएंगे वो सब्जेक्ट के अनुसार ही लगाते हैं दोस्तों, हम लोग हेल्पिंग वर्ब जो लगाते हैं। तो यहाँ पर चेस जो है देखिए ये आपका प्रेजेंट का सेंटेंस है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का सेंटेंस है दोस्तों। तो यहाँ पर इज एम आर का यूज़ करेंगे हम। तो जो चेस है दोस्तों, एक ही चेस यहाँ पर तो चेस के बारे में बात हो रही है, सिंगुलर है, तो इसलिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, इज़ का यूज़ करेंगे। तो द चेस इज़, फिर उसके बाद याद रखिएगा दोस्तों कि जहाँ पर प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का सेंटेंस है, जहाँ पर I N G verb में लगा हो तो वहाँ पर आप बीइंग का यूज़ भी करेंगे। तो <clears throat> a chess, sorry the chess is, फिर उसके बाद आपको बताया मैंने बीइंग का यूज़ करेंगे, बीइंग, फिर उसके बाद आप वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखेंगे जो कि है प्ले, थर्ड फॉर्म हो जाएगी प्लेड, और फिर उसके बाद बाय दे की जो आप बनाएंगे ऑब्जेक्ट में बदलेंगे तो आप लिखेंगे देम। तो the chess is being played by them. अगर ही होता तो हिम हो जाता दोस्तों, इस तरह से बदलते हैं, दे है तो देम हो गया यहाँ पर। <clears throat> नेक्स्ट जो हमारा सेंटेंस है ये भी बड़ा इजी है दोस्तों, आप लोग देख पा रहे होंगे, आपको समझ में आ, आ गया होगा। She was play helping her brother, तो वही हर ब्रदर, फिर उसके बाद sorry she was helping her brother, तो यहाँ पर ये पास्ट कॉन्टिन्यूस का सेंटेंस है। यहाँ पर देखिए I N G भी लगा है, साथ में हेल्पिंग वर्ब जो यूज़ हुई है वो वॉज यूज़ की गई है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले लिखेंगे हर ब्रदर, फिर उसके बाद आप जो हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे दोस्तों वो पास्ट की ही करेंगे कि, करेंगे क्योंकि जो सेंटेंस है आपका वो भी पास्ट में ही है, पास्ट का ही है। <clears throat> तो हर ब्रदर हो गया, फिर उसके बाद यहाँ पर वॉज का यूज़ करेंगे क्योंकि एक ही भाई के बारे में बात हो रही है। हर ब्रदर वॉज, फिर इसके बाद मैंने बताया अगर वर्ब में I N G लगा है तो आप बीइंग का यूज़ करेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा हर ब्रदर वॉज बीइंग, फिर उसके बाद आप वर्ब की थर्ड फॉर्म जो कि है हेल्प, हेल्प्ड हो जाएगा बाय, यहाँ पर सी लिखा है तो यहाँ पर इसका ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा her, her brother was being helped by her. जैसे जिस तरह से यहाँ पर दे का क्या हो गया था देम हो गया था, उस तरह से ही सी का हर हो गया दोस्तों। <clears throat> नेक्स्ट जो है हमारा ये है दोस्तों, ये भी बड़ा इजी, बहुत इजी है, आप समझ गए होंगे। अ लेटर से स्टार्ट करेंगे, फिर उसके बाद यहाँ पर पास्ट, देखिए यहाँ पर पोस्टेड है, पास्ट का सेंटेंस है हमारा, तो आपको पता है हेल्पिंग वर्ब हम वॉज या वर का यूज़ करेंगे। तो एक लेटर है तो वॉज का यूज़ करेंगे, सिंगुलर के साथ वॉज का यूज़ होता है, तो यहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट है इसलिए यहाँ पर वॉज का यूज़ हो गया। A letter was posted, third form है ये, बाय ही का हमारा हिम हो गया दोस्तों ऑब्जेक्ट में। <clears throat> तो पैसिव होगा इसका, a letter was posted by him. Next जो हमारा है दोस्तों सेंटेंस वो ये है, <clears throat> the boys called him a hero. यहाँ पर जो आपका ऑब्जेक्ट है वो हिम है, तो इसको हम सब्जेक्ट के रूप में लिखेंगे। तो आपको पता है ही का हिम होता है, तो हिम का ही हो जाएगा। तो यहाँ पर हिम का आप सब्जेक्ट में अगर बदलेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा आपका ही, तो ही लिख दिया। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर देखिए कॉल्ड लिखा है, ये आपका पास्ट का ही सेंटेंस है, तो इसलिए यहाँ पर हम इसका पास्ट की ही हेल्पिंग वर्ब यूज़ करने जा रहे हैं। तो यहाँ पर वॉज हो जाएगा क्योंकि ही के साथ वॉज का यूज़ होता है, वर का यूज़ हम नहीं कर सकते क्योंकि ही एक आपका सिंगुलर सब्जेक्ट है। फिर उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म है कॉल्ड, फिर अ हीरो, फिर उसके बाद आप बाय का यूज़ करेंगे और किसके द्वारा वो हीरो कहा गया है, बॉयज़ के द्वारा, तो द बॉयज़ हो जाएगा दोस्तों। इसका जो आप बदलेंगे, अगर सब्जेक्ट है ये हमारा तो इसको ऑब्जेक्ट के रूप में बदलेंगे तो आपका यही द बॉयज़ ही रहेगा। आगे देखिए <clears throat> यहाँ पर he is writing a novel, तो a novel is being written by him, he का हमने ही में हिम में बदल दिया। ये समझ में आ गया होगा दोस्तों आपको। ये आपके यहाँ पर कैपिटल बनाइएगा, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा प्लीज़ दोस्तों। यहाँ पर इसका यूज़ इसलिए करा है क्योंकि ये प्रेजेंट का सेंटेंस है, कॉन्टिन्यूस का सेंटेंस है। बीइंग का यूज़ मैंने बताया आईएनजी लगा है तो बीइंग का यूज़ आप कर दीजिएगा। यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म राइट है तो रिटन हो गया, राइट रोट रिटन होता है तो रिटन थर्ड फॉर्म है तो इसलिए यहाँ पर रिटन लिख दिया। यहाँ पर बाय का यूज़ करा है, फिर उसके बाद सब्जेक्ट को हिम में ऑब्जेक्ट के रूप में लिखा, हिम हो गया यहाँ पर। नेक्स्ट ये आपको समझ में आ रहा होगा ये वाला सेंटेंस दोस्तों। He sang a beautiful song, यानी उसने एक बहुत ही सुंदर गाना गाया। तो यहाँ पर पैसे में बदलने के लिए आपका जो यहाँ से लिखेंगे आपका ऑब्जेक्ट यहाँ से है अ ब्यूटीफुल सॉन्ग, फिर उसके बाद यहाँ पर सैंग है, वर्ब की सेकंड फॉर्म है, तो इसको हम व, ये वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ हुई है, ये भी पास्ट का आपका सेंटेंस है। तो यहाँ पर भी हम पास्ट की हेल्पिंग वर्ब यूज़ करेंगे जो कि यूज़ होगी वॉज <clears throat> यहाँ पर, क्योंकि एक सॉन्ग के बारे में बात हो रही है, ब्यूटीफुल सॉन्ग, तो यहाँ पर सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर है इसलिए वॉज लगाया। फिर उसके बाद <clears throat> यहाँ पर देखिएगा। फिर उसके बाद आप वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखेंगे। सिंग की होती है थर्ड फॉर्म संग, क्योंकि पहला सिंग होती है, फिर सैंग होती है सेकंड, फिर थर्ड फॉर्म जो होती है संग होती है। तो यहाँ पर संग हो गई बाय, और फिर इसके बाद ही को हमने बदला हिम में। तो a beautiful song was sung by him. Next जो हमारा सेंटेंस है दोस्तों वो ये है, यहाँ पर लिखा है शट द डोर. ये आपका एक कंपैरेटिव सेंटेंस है। इसको बनाने के लिए दोस्तों हम लेट का यूज़ करते हैं और यहाँ पर बी का यूज़ भी करते हैं बीच में। तो यहाँ पर स्टार्टिंग में आप लेट से स्टार्ट करेंगे इस तरह के सेंटेंस को जो इम्पेरेटिव सेंटेंस होते हैं। तो जैसे कि शट द डोर, तो आप सबसे पहले लिखेंगे लेट, फिर उसके बाद आप ऑब्जेक्ट ये लास्ट वाला लिखेंगे द डोर से, द डोर, फिर उसके बाद बी लगाएंगे, फिर उसके बाद आप शट का यूज़ करेंगे। तो let the door be shut. इसी तरह से अगर आ गया ओपन द डोर, तो जहाँ पर शट है वहाँ पर ओपन लिख देंगे। लेकिन यहाँ पर जो शट यूज़ करा गया दोस्तों ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है, याद रखिएगा यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होती है। तो आपको पता ही है दोस्तों कि शट का जो फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों ही जो फॉर्म होती हैं वो आपकी शट ही होती है। S H U T shut, first second third दोनों ही शट होती हैं। तो shut shut shut, first second third form shut हो गई। लेकिन ओपन की जो होती है वो होती है ओपन, लेकिन थर्ड फॉर्म क्या होती है ओपेंड। तो इसलिए यहाँ पर अगर ओपन द डोर लिखा है तो हो जाएगा let the door be opened. तो दोस्तों ये कुछ important activeandpassivevoice थे। आई होप मैं अच्छे से समझा पाया हूँ। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा दोस्तों।